Hello everyone, welcome to Perfection IAS। और Perfection IAS का जो 70th BPSC के लिए 100 डेज़ का 100 आर्टिकल्स वाला सीरीज़ है, उसमें आज हम 13वें दिन Article 20 के साथ जो है, जो कि फंडामेंटल राइट्स में राइट टू फ्रीडम का सेकेंड Article है, और इसका हेडिंग कहता है that it gives protection in respect of conviction for offence. ये कैसे प्रोटेक्शन दे रहा है? कन्विक्शन जो होता है ऑफेंस का, कन्विक्शन की बात जब हम करते हैं तो जैसे मान लीजिए कोई ऑलरेडी ऑफेंस कमिट हो चुका है, जैसे किसी के यहाँ चोरी हुई, तो चोरी किसी ने ऑलरेडी किया हुआ है एक एक्ट कमिट, इसके बाद कंप्लेन फाइल होगा, एफआईआर रजिस्टर होगा, इनिशियल इन्वेस्टिगेशन होगा, उसके बेसिस पे लोग अरेस्ट होंगे और फिर साथ ही साथ पुलिस चार्जशीट फाइल कर देती है कोर्ट में। कोर्ट में जो अब ट्रायल होता है इसी को कन्विक्शन का प्रोसेस बोलते हैं। और इस कन्विक्शन के दौरान जो अक्यूज्ड हैं उनके पास कुछ अधिकार दिए गए हैं Article 20 के माध्यम से, और वो तीन तरह के अधिकार हैं। पहला कहता है no person shall be convicted of any offence except for violation of law, जब तक किसी कानून का उल्लंघन नहीं हुआ हो। In force at the time of the commission of, in force at the time of the commission of the act, और वो इनफोर्स हो किस समय? एक्ट के कमीशन के समय वो ऑफेंस की तरह चार्ज किया जाता हो, ना ही कि वो सब्जेक्ट होगा क्या चीज के लिए, to a penalty greater than that what might have been inflicted under the law in force at the time of the commission of offence. इस पर्टिकुलर बेयर एक्ट के प्रोविजन को अगर सिंप्लीफाई करके समझाएं आपको तो सिंपल ऐसे समझना है कि जिस दिन किसी इंसान ने कोई एक्ट कमिट किया, अगर वो उस दिन किसी कानून के अंदर ऑफेंस डिक्लेयर किया गया है तो ही उसको पनिशमेंट दिया जाएगा, और साथ ही साथ जितना पनिशमेंट उस दिन था उस ऑफेंस के लिए मैक्सिमम, उससे ज़्यादा पनिशमेंट नहीं मिल सकता, ग्रेटर पनिशमेंट उससे ज़्यादा नहीं मिल सकता। एग्जाम्पल से समझेंगे। इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं no ex post facto criminal legislation. इसमें क्या होता है कॉन्सेप्ट कि जो भी पर्टिकुलर इंसान ने, मान लीजिए आज इस पेन की चोरी किसी ने की, अब ये पेन आज चोरी हुआ तो आज के डेट में चोरी करने को ऑफेंस माना गया है, पनिशेबल ऑफेंस, और आज के दिन इसके लिए मैक्सिमम सजा 3 साल की है। मान लीजिए कल को, सिर्फ अगले दिन ही 27 जून को इस पर्टिकुलर पनिशमेंट, इस पर्टिकुलर चोरी के लिए पनिशमेंट 3 साल ना करते हुए मिनिमम पनिशमेंट 5 साल कर दिया जाए। और ऑब्वियस सी बात है आज जो चोरी हुआ है इसको लेकर चार्जेस और इन्वेस्टिगेशन सब कुछ के बाद फैसला जो कोर्ट सुनाएगी वो लगभग 6 महीने साल भर तो लगेंगे, और तब तक अगले दिन कानून तो बदल चुका है। लेकिन फिर भी जिसने ये पेन 26 जून को चोरी किया है उस दिन चूंकि 3 साल ही मैक्सिमम पनिशमेंट था तो उसको 3 साल से ज़्यादा सज़ा नहीं मिलेगी, चाहे वो सज़ा एक साल दो साल किसी भी टाइम कब क्यों ना दिया जा रहा हो। कानून भले ही चेंज क्यों ना हो गया हो, बट जिस दिन उसने ऑफेंस किया था उस दिन जो भी कानून होगा मैक्सिमम जो पनिशमेंट देगा उससे ज़्यादा पनिशमेंट नहीं मिल सकता। जैसे कि एग्जाम्पल अगर समझेंगे, टाडा एक कानून था, terrorist and disruptive activities act, ये 1985 में आया था और 1995 तक रहा। ये टेररिस्ट एक्टिविटी को डील करने के लिए था। 1993 के बॉम्ब ब्लास्ट के केस में संजय दत्त के ऊपर कुछ आर्म्स वगैरह को रखने का एक आरोप लगा, तो उस समय ये कानून जो था वो टाडा ही था 93 में। तो इसीलिए 2013 में भी जब उनको फैसला सुनाया गया, 95 में टाडा हट चुका है, बट 2013 में भी उनको जो फैसला सुनाया गया वो टाडा कोर्ट के द्वारा सुनाया गया, क्योंकि जब उन्होंने ऑफेंस किया था उस समय जो कानून उसको रेगुलेट करता था वो क्या था, टाडा था। तो कानून भले अगले दिन बदल जाए, आपने जिस दिन ऑफेंस किया होगा उसके अकॉर्डिंग ही आपको ट्रीट किया जाएगा। ये पहला वाले क्लॉज का मतलब है। इसमें कुछ और भी डायमेंशन है जो हम लोग अभी थोड़ी देर में समझेंगे। दूसरा कहता है no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once. कोई भी इंसान को सेम ऑफेंस के लिए एक से ज़्यादा बार प्रोसिक्यूशन के साथ पनिशमेंट नहीं होगी। मतलब केस भी चला और पनिशमेंट मिल गया, वो एक ही बार कोर्ट के दायरे से मिलेगा, इसको बोलते हैं नो डबल जियोपार्डी। और तीसरा कहता है no person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself. कोई भी इंसान जिसको किसी अक्यूज, किसी ऑफेंस के लिए अक्यूज माना गया है, उसको अपने खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए कंपेल नहीं किया जाएगा। इसको बोलते हैं नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन। तीनों पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन और समझते हैं डिटेल में। देखिए, no ex post facto criminal legislation की केस की जब हम बात करते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ अप्लीकेबल है किसके लिए, क्रिमिनल लॉ के लिए। यानी कि अगर कोई सिविल मैटर है, कोई सिविल कानून है, जैसे प्रॉपर्टी का कोई कानून आ गया, डिवोर्स का कोई कानून आ गया, तो इसको जिस दिन ये कानून आ चुका है अब, अब इसके बाद यही कानून अप्लाई होगा हर किसी पे। तो ये नहीं समझना है कि मान लीजिए मेरी शादी अगर आज सपोज किसी की शादी हुई है 26 जून को, तो शादी के लिए बेसिस पे अगर 26 जून को कोई दूसरा कानून था डिवोर्स के लिए और 30 जून को कोई नया कानून आ गया डिवोर्स के लिए, तो वही नया वाला कानून ही अप्लाई होगा हमारी शादी के डिवोर्स के केस में भी। यानी कि सिविल लॉज को पीछे जाकर आप लागू करा सकते हो, क्रिमिनल लॉज में रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं दे सकते, वो जिस दिन जो ऑफेंस हुआ उसके अकॉर्डिंग गवर्न होता है। दूसरा, ये सिर्फ सब्सटैंटिव लॉज जैसे आईपीसी है उसमें एप्लीकेबल है। सब्सटैंटिव और प्रोसीजरल दो तरह का कैटेगरी होता है कानून का। सब्सटैंटिव वैसे कानून होते हैं जिसमें किसी ऑफेंस, किसी एक्ट को ऑफेंस डिक्लेयर किया गया और डेफिनेशन देते हुए और उसकी सजा की बात की गई हो, जैसे इंडियन पीनल कोड या अभी भारतीय न्याय संहिता, इसमें समझाया जाएगा कि इस चीज़ को मर्डर माना जाएगा और इसके लिए इतना सजा होगा। तो ये जो हमारा एक्सपोस्ट फैक्टो वाला प्रोटेक्शन है ये सिर्फ सब्सटैंटिव लॉ में मिलेगा। दूसरा कैटेगरी होता है प्रोसीजरल लॉ, जैसे सीआरपीसी था पहले, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, और अभी है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता।
जिसमें बेल का प्रोविजन होगा कि बेल किस तरह से लेना है। अब ये सारी चीज़ें, अरेस्ट वारंट चाहिए कि नहीं चाहिए अरेस्ट होने के लिए, अब ये सारी चीज़ें जो हैं ये प्रोसीजरल एस्पेक्ट है, इन पर ये एप्लीकेशन नहीं होगा। ये जो भी प्रोसीजर जिस दिन आप पर अप्लाई करना है उस दिन जो प्रोसीजर होगा आप पर भी वही अप्लाई होगा, आपके ऑफेंस वाले डेट से इसका लेना देना नहीं है। तो मान लीजिए आपने जिस दिन ऑफेंस किया और कहा गया मर्डर के लिए बेल मिलेगा, अगले बार ये चेंज हो गया अगले ही दिन कि नहीं मर्डर के लिए बेल नहीं मिलेगा, तो आपको भी बेल डिनाई किया जाएगा। समझ में आया? तो प्रोसीजर में ये फायदा नहीं मिलने वाला। और लास्ट की अगर कानून बदलने के बाद कोई एडवांटेज मिल रहा हो आपको, जैसे मान लीजिए आज चोरी किया था तीन साल सजा था मैक्सिमम, कल को इस केस में कानून बदल के किया गया कि चोरी के केस में सजा एक साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो ये बेनिफिट आपको भी कोर्ट दिला सकता है। डिसएडवांटेज में नहीं जाएगा, एडवांटेज है तो आपको दिला सकता है। वही डबल जियोपार्डी से प्रोटेक्शन की जब बात करेंगे तो ये पहला चीज़ तो प्रोसिक्यूशन और पनिशमेंट दोनों होना चाहिए, दोनों एंड वर्ड यूज किया हुआ है। इसीलिए मान लीजिए किसी इंसान के खिलाफ कोई केस था, उस केस में पूरा का पूरा प्रोसिक्यूशन हुआ, लेकिन उस इंसान के ऊपर चार्जेस प्रूव नहीं हुए तो पनिश नहीं हुआ, तो यहाँ सिर्फ प्रोसिक्यूशन हुआ, पनिशमेंट नहीं। तो उसका केस दोबारा रीओपन होते हुए भी आप सुने होंगे किसी का केस दोबारा खुला और अब सजा उसको दे दी गई, क्योंकि वहां से प्रोसिक्यूशन हुआ था। दोनों जरूरी है, प्रोसिक्यूशन प्लस पनिशमेंट, ये एक से ज्यादा बार नहीं होगा। दूसरा कि ये सिर्फ जुडिशियरी के दायरे में प्रोटेक्शन है। अगर मान लीजिए कोई डिपार्टमेंटल एक्शन है, जैसे कोई पब्लिक सर्वेंट घूस लेते हुए पकड़ा गया, तो कोर्ट उसको पाँच साल का जेल सुनाती है मान लीजिए मैक्सिमम, साथ ही साथ वो अपने नौकरी से भी उसको डिसमिस कर दिया जाएगा। तो ये डिपार्टमेंटल एक्शन है, ये नहीं कह सकते कि दो सजा हो गई, क्योंकि जुडिशियरी के दायरे से एक ही सजा मिलेगी। और लास्ट है मल्टीपल एक्ट्स के अगर अंदर पनिशेबल है आपका सेम ऑफेंस, तो आपको सारे एक्ट्स अप्लाई करके सजा दी जाएगी। जैसे आप ड्रिंक एंड ड्राइव अगर सपोज करते हैं बिहार में, तो आपका Bihar liquor and prohibition excise policy जो है, जो अल्कोहल को बैन करता है, उस कानून के अंदर भी सजा होगी, प्लस आईपीसी और मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर सजा, तो सारे एक्ट्स मिलाकर भी आपको सजा होगी। ये भी डबल जियोपार्डी या वायलेशन नहीं माना जाएगा। और लास्ट है हमारा नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन। इसमें कहा गया है कि आपको खुद के खिलाफ गवाह नहीं बनने के लिए मजबूर किया जाएगा, जैसे पुलिस को दिया गया बयान एडमिसेबल नहीं होता है कोर्ट में, लेकिन पुलिस जो आपसे आपका ब्लड सैंपल लेती है, थंब इंप्रेशन लेती है, हैंड राइटिंग सैंपल लेती है, वो अलाउड है, क्योंकि वो इन्वेस्टिगेशन को सही डायरेक्शन में ले जाने के लिए लिया जा रहा है। साथ ही साथ जो अभी आजकल एक नया चीज़ शुरू हुआ है, that is polygraph, lie detector, ये सब ये सब चीज़ को भी कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल माना है, लेकिन दो कंडीशन पे। पहला तो बिना कंसेंट के नहीं करा सकते ऐसा टेस्ट, जब आपने कंसेंट दिया है तभी होगा। और दूसरा कि इनके एविडेंस को जो रिपोर्ट आएगा, चूंकि हंड्रेड परसेंट ये साइंटिफिकली सही प्रूवन नहीं है, इसीलिए इन रिपोर्ट्स को कोर्ट सिर्फ और सिर्फ सप्लीमेंट्री एविडेंस की तरह यूज कर सकती है। ये मेन या इकलौता एविडेंस किसी कोर्ट केस में अगर है तो कोर्ट इसको यूज नहीं करेगी। तो ये आपको Article 21, 20 का पूरा का पूरा डायमेंशन था जो कन्विक्शन के समय कुछ अधिकार दे रहा है। आइए इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन उसको डिस्कस करते हैं। पहला question, an accused of any offence can not be compelled to be a witness against himself, which article provides for this? तो Article 20 का आपने देखा तीसरा क्लॉज ऐसा कहता है, नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन।
Which article of the Constitution provides safeguard to person accused of crime against double jeopardy and self-incrimination? तो Article 20 में आपको ये प्रोटेक्शन दिया गया है कन्विक्शन से, 20 क्लॉज 2 में डबल जियोपार्डी से प्रोटेक्शन और सेल्फ इंक्रिमिनेशन से 20 क्लॉज 3 में। Last question, which of the following fundamental rights has been has not been provided to a person? Protection against prosecution and punishment for the same offence more than once, ये तो मिला हुआ है। To refuse to give his her sample of handwriting as evidence to support, ये नहीं मिला हुआ है क्योंकि आपको बोला मैंने ये कलेक्ट कर सकते हैं। To act as a witness against himself, ये मिला हुआ है। And right to not to be convicted of offence except for violation, ये फर्स्ट क्लॉज था ये, इसीलिए correct answer will be B. B से प्रोटेक्शन नहीं है, आपसे हैंड राइटिंग सैंपल लिया जा सकता है। Thank you so much, अगले Article के साथ मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।